मोरारजी देसाई एक भारतीय स्वतंत्रता कार्यकर्ता और राजनीतिज्ञ थे, जिन्होंने 1977 से उन्नीस के बीच भारत के चौथे प्रधानमंत्री के रूप में जनता पार्टी द्वारा गठित सरकार का नेतृत्व किया। राजनीति में अपने लंबे कैरियर के दौरान उन्होंने सरकार के कई महत्वपूर्ण पदों पर कार्य किया, जैसे बॉम्बे राज्य के मुख्यमंत्री, गृह मंत्री, वित्त मंत्री और भारत के दूसरे उप प्रधानमंत्री। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है नीतीश पांडे और ये एक पर्सनैलिटी वीडियो की सीरीज है जिसमें हर एक पर्सनैलिटीज पे मैं आपको बताऊंगा। ये बहुत ही एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है, लेकिन इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले I request everyone कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक एंड कमेंट करें। आप इस चैनल पे यूपीएससी रिलेटेड सब्जेक्ट्स को भी पढ़ सकते हैं जिनके प्लेलिस्ट हम लोगों ने बनाया है। ये सारा कंटेंट फ्री ऑफ कॉस्ट है। जो भी सीरियस यूपीएससी एस्पिरेंट्स हैं वो वाइस सर को कांटेक्ट कर सकते हैं on WhatsApp seven two double zero six eight one six seven five test series और Foundational Videos के लिए। Early life and education. Morarji Desai का जन्म एक गुजराती अनाविल ब्राह्मण परिवार में हुआ था। उनके पिता का नाम रणछोड़ जी नागरजी देसाई और माता का नाम विजयाबेन देसाई है। उनका जन्म भदेली गांव, बुलसर जिले, बॉम्बे प्रेसिडेंसी, ब्रिटिश भारत में 29 फरवरी अठारह सौ छियानवे को हुआ था। वो आठ बच्चों में से सबसे बड़े थे। उनके पिता एक स्कूल शिक्षक थे। शिक्षा के क्षेत्र में देसाई ने अपनी प्राथमिक शिक्षा द कुंडला स्कूल, सावरकुंडला में ली और बाद में बाई अवा बाई हाई स्कूल, वलसाड से दाखिला लिया। विल्सन कॉलेज, मुंबई में स्नातक करने के बाद वह गुजरात में सिविल सेवा में शामिल हो गए। 1927 से 1928 के दंगों के दौरान हिंदुओं के साथ नरमी बरतने का दोषी पाए जाने के बाद मई 1930 में देसाई ने गोधरा के डिप्टी कलेक्टर के पद से इस्तीफा दे दिया। Contribution in freedom struggle. 1930 में जब भारत महात्मा गांधी द्वारा शुरू किए गए सविनय अवज्ञा आंदोलन के बीच में था, श्री देसाई ने ब्रिटिश न्याय की भावना में अपना विश्वास खो दिया, सरकारी सेवा से इस्तीफा देने और संघर्ष में उतरने का फैसला किया। स्वतंत्रता संग्राम के दौरान श्री देसाई तीन बार जेल गए। वे 1931 में अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के सदस्य बने और 1937 तक गुजरात प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सचिव रहे। अक्टूबर 1941 में जारी महात्मा गांधी द्वारा शुरू किए गए व्यक्तिगत सत्याग्रह में उन्होंने हिरासत में लिया गया था और भारत छोड़ो आंदोलन के समय अगस्त 1942 में फिर से हिरासत में उन्हें लिया गया था।
पॉलिटिकल कैरियर। उन्नीस सौ बावन में वह बॉम्बे के मुख्यमंत्री बने। वह नवंबर 1956 में वाणिज्य और उद्योग मंत्री के रूप में केंद्रीय केंद्रीय मंत्रिमंडल में शामिल हुए। बाद में उन्हें, उन्होंने मार्च उन्नीस में वित्त विभाग संभाला। उन्नीस में उन्होंने कामराज योजना के तहत केंद्रीय मंत्रिमंडल से इस्तीफा दे दिया। श्री लाल बहादुर शास्त्री ने उन्हें प्रशासनिक व्यवस्था के पूर्ण गठन के लिए प्रशासनिक सुधार आयोग का अध्यक्ष बनाने के लिए राजी किया। देसाई को 26 जून 1975 को गिरफ़्तार कर लिया गया और हिरासत में लिया गया जब आपातकाल घोषित किया गया था। वह गुजरात के नवनिर्माण आंदोलन के समर्थन में अनिश्चितकालीन भूख हड़ताल पर चले गए। बाद में उन्हें सर्वसम्मति से सांसद में जनता पार्टी के नेता के रूप में चुना गया और 24 मार्च 1977 को भारत के प्रधानमंत्री के रूप में उन्होंने शपथ ली। आइडियोलॉजी अगेंस्ट इनइक्वालिटी। उनके अनुसार जब तक गाँवों और कस्बों में रहने वाले गरीब और वंचितों को एक सभ्य जीवन स्तर का आनंद नहीं मिलता, तब तक समाजवाद की बात का कोई मतलब नहीं होगा। श्री देसाई ने किसानों और काश्तकारों की कठिनाइयों को दूर करने के लिए प्रगतिशील कानून बना, बनाकर अपनी चिंता को ठोस अभिव्यक्ति दी। रूल ऑफ़ लॉ। प्रधानमंत्री के रूप में श्री देसाई चाहते थे कि भारत के लोगों को एक हद तक निडर बनाने की मदद की जानी चाहिए, जहाँ भले ही देश के सर्वोच्च व्यक्ति को सर्वोच्च व्यक्ति ने गलती किया हो, विनम्र व्यक्ति को उसे इंगित करने में समक्ष होना चाहिए। स्ट्रिक्ट डिसिप्लिनेरियन। उनके लिए सत्य विश्वास का एक लेखा था, ना कि एक समीचीनता। उन्होंने शायद ही कभी अपने सिद्धांतों को स्थिति की आत्म आत्मविवशकताओं के अधीन होने दिया। Retirement and death. Desai ने 1980 के आम चुनाव में एक वरिष्ठ राजनेता के रूप में जनता पार्टी के लिए प्रचार किया, लेकिन खुद चुनाव नहीं लड़े। सेवानिवृत्ति में वे मुंबई में रहे और 10 अप्रैल उन्नीस सौ पंचानवे को निन्यानवे वर्ष की आयु में उनकी मृत्यु हो गई। जब 13 दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे को पूर्व फ्रांसीसी प्रधानमंत्री एंटोनी पिनिया का निधन हुआ तो देसाई दुनिया के सबसे बुज़ुर्ग जीवित पूर्व सरकार प्रमुख बन गए। उन्हें अपने अंतिम वर्षों में अपनी पीढ़ी के स्वतंत्रता सेनानी के रूप में बहुत सम्मानित किया गया था। तो ये थी मोरारजी देसाई जी की जीवनी। आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, तो इसलिए इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। जय हिंद, जय भारत।